अस्सलाम वालेकुम dear students, boys and girls. मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है कि 2.1 हमारी ख़त्म हो चुकी है, आज हम 2.2 करेंगे स्टार्ट। 2.2 के अंदर हमने मिक्स्ड फ्रैक्शंस फाइंड करनी है। तो मिक्स्ड फ्रैक्शंस आपको पता है कौन सी होती हैं, जो जो ऊपर बड़ा नंबर हो और नीचे छोटा हो, ठीक है, तो ताकि उससे हमारा डिवाइड भी हो सकता है बहुत आसानी तरीके से। लिहाजा हम <clears throat> पहला क्वेश्चन कह रहे हैं three over four plus one over two. तो इसको फाइंड करने का मेथड कुछ इस तरह से है। <clears throat> पहले हम सॉल्व लिखेंगे, solution three over four plus one over two. तो हम इन इन दो नंबर्स का हम एलसीएम ले लेंगे, फोर ओवर टू। तो हमने आपको पता है कि सबसे पहले एक टेबल लेना चाहिए जिससे ये दोनों सॉल्व हो सके। जैसे कि टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा टू, टू वन ज़ा। ओके, एलसीएम की हमने ये दोनों अमाउंट्स उतार लेनी है ताकि हमें पता हो कि ये फोर कहाँ से आया है। तो टू मल्टीप्लाई बाय टू हम इक्वल होता है फोर के। तो हम जब इसका यहाँ एलसीएम लेंगे ओवर डाल के, ओवर डाल के हमारा एलसीएम फोर यहीं आ जाएगा। तो three over four plus one over two तो यहाँ लिखेंगे, लेकिन हमने फोर के साथ हमने मल्टीप्लाई करना है कि ऐसी अमाउंट या ऐसी हमें डिजिट से करना है कि हमारा फोर एलसीएम सॉल्व हो सके, ठीक है ना। तो अब हम क्या करेंगे, फोर हम सोचें कि फोर मल्टीप्लाई वन होता है ना, तो इसका मतलब जब ये वन से जा रहा है ना, फोर वन जा फोर होता है, ठीक हो गया। तो इसके बाद ये जो वन मल्टीप्लाई बाय वन है ये चीज़ ऊपर चले जाएगी, और जब ये चीज़ ऊपर चले जाएगी तो थ्री मल्टीप्लाई बाय वन नीचे आ जाएगा और साइन प्लस का इधर आ जाएगा। अब हमारे पास इधर टू है, आप इधर देख सकते हो ना टू है। तो टू के साथ हम क्या करेंगे, ऐसी ऐसा डिजिट लगाएंगे, ऐसा करेंगे, एवुलेट करेंगे कि हमारे पास फोर बन जाए। तो हम इधर, हमारा जैसी बात है हम इधर से देख रहे हैं ना, तो कैसे बन रही है, यहाँ से टू उठा लेंगे तो मतलब टू मल्टीप्लाई बाय टू। तो जो नीचे मल्टीप्लाई बाय टू डाल रहे हैं तो ऊपर भी मल्टीप्लाई बाय टू डालेंगे, तो वन मल्टीप्लाई बाय टू ऐसे ही आ जाएगा। और हम यहाँ फोर एलसीएम का उतार लेंगे जो हमारा ये आया हुआ है बॉयज़ एंड गर्ल्स। ओके, तो हम यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे थ्री वन जा थ्री प्लस टू वन जा टू ओवर की फोर। तो हम इन दोनों को प्लस कर देंगे फाइव ओवर फोर। अब हमारी ये मिक्स फ्रैक्शन है, ये कौन सी बन गई है, मिक्स फ्रैक्शन बन गई है। तो जैसी बात हमारे पास नंबर ऊपर बढ़ा है तो हम इसका डिवाइड ले लेंगे, फोर बाहर है तो फाइव अंदर रख लेंगे, तो फोर वन ज़ा फोर, तो फाइव में से फोर गए तो वन आ गया हमारा रिमाइंडर। तो हम इसको ऐसे कर लेंगे वन वन ओवर फोर, कि पहला वन ये, फिर वन ये, तो फिर फोर।
मतलब कि पहले हमारा आ गया नोमिनेटर आ गया, फिर हमारा आ गया होल नंबर आ गया, फिर डिनोमिनेटर आ गया, ठीक है। <clears throat> इसी तरह हमारा ये वाला क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। अब हम क्वेश्चन नंबर करेंगे टू बी वाला माइनस में। ओके, अब हम करेंगे बी वाला करेंगे, ए वाला हमने कर ली है, बी वाला करेंगे और सी वाला करेंगे। बी वाले में माइनस का हुआ हुआ है, माइनस से सॉल्व है, कोई इशू नहीं है। Five over six minus seven over nine. तो बॉयज़ एंड गर्ल्स सबसे पहले वही मेथड एलसीएम का लेंगे कि टू थ्री ज़ा सिक्स, टू नाइन ज़ा नाइन। जैसी बात अब नाइन तो नहीं ना आता टू के टेबल में, तो नाइन हम वैसे के वैसे नीचे कर लेंगे। तो थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री थ्री ज़ा नाइन, थ्री वन ज़ा थ्री, थ्री वन ज़ा थ्री, वन का वन नीचे आ गया, थ्री वन ज़ा थ्री। ओके, फिर हम इन तीनों अमाउंट्स को उतार लेंगे, two multiply by three, three multiply by three, तो मतलब हमारा बन गया एलसीएम एटीन। हमारा एलसीएम क्या बन गया है एटीन। तो एटीन को हम एलसीएम इधर उतार लेंगे। तो आप लोगों को मैंने पहले ही बताया हुआ है कि हमने सिक्स को देखना है और नाइन को देखना है। सिक्स को देखना है कि ये कौन से टेबल से जाए कि हमारा एटीन एलसीएम बन जाए, ठीक है, कौन से टेबल से जाए हमारा एटीन एलसीएम बन जाए। तो हमारे पास इधर थ्री था, ठीक है ना, तो मतलब कि मल्टीप्लाई बाय हम थ्री करें तो हमारे पास एटीन बन जाएगा, ऐसी बात है ना। तो हम सिक्स जो हम मल्टीप्लाई बाय थ्री करेंगे तो मल्टीप्लाई बाय थ्री हम इसी स्टेप को ऊपर ले जाएंगे। तो फाइव थ्री जा फिफ्टीन माइनस, तो पहले हम यही five multiply by three minus, फिर अब हमारे पास सेवन और नाइन है ना, तो हम अब हमारे पास नाइन से हमने कोई ऐसा मल्टीप्लाई करना है कि हमारे पास एटीन बन जाए। तो हम क्या करेंगे, नाइन मल्टीप्लाई बाय टू करेंगे तो हमारे पास क्या बन जाएगा एटीन। तो ये जो मल्टीप्लाई बाय टू है ना जो ऊपर है आपको जो दिख रहा है, तो मल्टीप्लाई बाय टू <clears throat> आपने ये मल्टीप्लाई बाय टू ऊपर यही यही इक्वेशन आपने ऊपर डाल देनी है, ठीक है। तो seven over seven multiply by two करेंगे तो फोर्टीन आ जाएगा, फाइव थ्री मल्टीप्लाई करेंगे फिफ्टीन आ जाएगा। तो फिफ्टीन में से फोर्टीन गए तो वन ओवर एटीन, ये हमारे पास मिक्स फ्रैक्शन तो नहीं ना, ये ये हमारे पास <clears throat> दूसरी इक्वेशन आ गई है। इसी तरह हम क्वेश्चन नंबर सी देखते हैं, तो सी में भी three over five plus seven over ten दिया हुआ है। तो हमने सबसे पहले क्या कर लेना बॉयज़ एंड गर्ल्स, आपको पता है हमने इन दोनों का एलसीएम ले लेना है, फाइव और टेन का। तो फाइव वन ज़ा फाइव, फाइव टू ज़ा टेन, तो टू से वन का वन नीचे, टू वन ज़ा टू, तो मतलब five multiply by two equal होता है टेन के। एलसीएम में हमने टेन डाल दिया, ऐड कर दिया। तो ओवर हमने ऐसे लगा के हमने फाइव को ऐसे डिजिट करना है कि तो हमारे पास टेन मालूम हो सके। तो हमने वही फाइव मल्टीप्लाई बाय टेन और टू थ्री को टू से किया, three multiply by two, sign वही आएगा दरमियान में जो होगा, और टेन वन ज़ा टेन और मल्टीप्लाई बाय वन, ठीक है, सेवन वन ज़ा सेवन।
तो सिक्स प्लस सेवन हमारा, हमारे पास जब आ गया तो हम इसको जमा कर देंगे तो हमारे पास मिक्स फ्रैक्शन बन जाएगी। मिक्स फ्रैक्शन बनने के बाद थर्टीन ओवर टेन बन गए, तो हम इसका क्या ले सकते हैं, डिवाइड ले सकते हैं। तो डिवाइड में कुछ इस तरह से होगा, थर्टीन अंदर रखेंगे, टेन बाहर रखेंगे, डिनोमिनेटर हमारे पास टेन होगा और होल नंबर वन है, तो हम डिनोमिनेटर को वन से करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा टेन आ जाएगा, तो नोमिनेटर हमारे पास थ्री आ जाएगा। ओके, तो हम सबसे पहले वन होल रखेंगे, फिर नोमिनेटर, फिर डिनोमिनेटर। ओके, आई होप आपको इन क्वेश्चंस की बिल्कुल समझ लग गई होगी। तो बॉयज़ एंड गर्ल्स, ये क्वेश्चन ज़रा इंपॉर्टेंट है, तो इसको समझ के अच्छे तरीके से कीजिएगा। तो जो नेक्स्ट क्वेश्चन है मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट पार्ट में आपको समझाऊंगा। तो इन क्वेश्चंस की अपनी प्रैक्टिस करनी है और नीट कॉपीज़ पे इसका काम करना है। बहुत शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम।